दोस्तों अकाउंट्स जॉब की इंटरव्यू में इंटरव्यू के द्वारा टैली सॉफ्टवेयर से रिलेटेड या फिर अकाउंट से रिलेटेड किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछ सकता है कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन अगर हम थोड़ा सा कॉमन सेंस रखें तो हम काफ़ी हद तक उनके सवालों का जवाब दे सकते हैं। क्योंकि दोस्तों कई बार होता ऐसा है भी क्वेश्चन बहुत ही सिंपल तरीके से पूछा जाता है लेकिन उसका आंसर उतना ही स्टिक होता है। और कई बार क्वेश्चन को इतना अलग मॉडिफाई तरीके से पूछा जा सकता है, देखने वाले को यूं लगता है बहुत ही मुश्किल सा क्वेश्चन है, लेकिन उसका सवाल का जो जवाब होता है वो बहुत ही आसान तरीके से भी दिया जा सकता है। लेकिन ये सब कुछ होता है हमारे कॉमन सेंस की वजह से। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे टेक्निक क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जो कि अक्सर हर एक टैली ऑपरेटर से या अकाउंट्स की जॉब से, नए अकाउंटेंट से पूछा जाता है। और क्वेश्चन दोस्तों यही है कि देखने में आपको बिल्कुल सिंपल लगेगा, अगर आपको ये इस टाइप का कोई इनवॉइस का फॉर्मेट दे दिया जाए और आपको इस इनवॉइस के फॉर्मेट के आधार पर ये बात बोली जाए भी आप हमें इस इनवॉइस के आधार पे टैली सॉफ्टवेयर में या फिर कोई भी सॉफ्टवेयर हो सकता है, आप हमें कंपनी क्रिएट करके दिखाओ, तो हर कोई कह सकता है भी इसकी तो कंपनी मैं भी क्रिएट कर लूंगा। लेकिन क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है लेकिन इसका आंसर बहुत ही मुश्किल है। इसका आंसर आपको किस तरीके से देना है, क्या-क्या सावधानियां आपको रखनी है, ये सारी बातें आज की इस वीडियो में आपको मैं प्रैक्टिकल तरीके से बताने वाला हूं। अगर आप टैली ऑपरेटर हो, नए अकाउंटेंट हो, आपकी भी जॉब लगने वाली है, तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने इस चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो आज के वीडियो का जो मेन टॉपिक है वो है टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करने से रिलेटेड है। तो दोस्तों अगर आपसे किसी भी इंटरव्यू में टाइम में, हालांकि काफी बार होता है, बहुत सारे इंटरव्यू इसी टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं नए अकाउंटेंट को फंसाने के लिए, उसका एक basic common sense knowledge check करने के लिए। अगर आपको भी इस टाइप का अगर इनवॉइस दे दिया जाए और इसी इनवॉइस के दे के आपको बोल दिया जाए भी इस इनवॉइस के आधार पर आपको टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करने का पूरा प्रोसेस आपको बताना है, तो क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है, आपके तो भी मैं भी कंपनी क्रिएट कर दूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको कंपनी क्रिएट करने से पहले इस इनवॉइस को समझना होगा भी इनवॉइस क्या कह रहा है। भी अगर आपको दोस्तों आपको एक बात ध्यान रखनी है भी अगर आप स्मार्ट एंटरप्राइजेस की कंपनी पे हो तो इसका मतलब आपके लिए ये सेल इनवॉइस है। अगर आप स्मार्ट ट्रेडर्स के कंपनी पे हो, यानी कि उसकी कंपनी में आप अप्लाई किए जॉब के लिए, वहां पर आपका इंटरव्यू हो रहा है स्मार्ट ट्रेडर्स की कंपनी में, तो अब आपके लिए ये कि परचेज इनवॉइस है। अगर आप स्मार्ट एंटरप्राइजेस की कंपनी में इंटरव्यू देने जा रहे हो तो आपके लिए सेल वाउचर बन गया।
तो अब यहाँ तक तो बात आपके सामने क्लियर हो जाएगी, लेकिन अगर आपको ये नहीं पता भी आप स्मार्ट एंटरप्राइजेस की कंपनी की तरफ से इंटरव्यू दे रहे हो या फिर स्मार्ट ट्रेडर्स की तरफ से दे रहे हो, तो सबसे पहले आपको एक क्वेश्चन उन इंटरव्यू लेने वाले बॉस से भी पूछना पड़ेगा भी हमारी कंपनी कौन सी है, यानी कि आप कौन सी कंपनी से बिलोंग करते हो। तो वहां से आपको एक जवाब मिलेगा, या तो स्मार्ट एंटरप्राइजेस का मिलेगा या फिर इस इनवॉइस के आधार पर आपको स्मार्ट ट्रेडर्स का मिलेगा। क्योंकि ज्यादातर जो नॉन कॉमर्स स्टूडेंट है, चाहे वो कॉमर्स का भी स्टूडेंट हो, तो अक्सर वो जल्दबाजी में गलती कर देता है, जल्दबाजी में स्मार्ट एंटरप्राइजेस के नाम से कंपनी क्रिएट करना शुरू कर देता है। तो दोस्तों इसने ये कोई नहीं बोला भी आपको स्मार्ट एंटरप्राइजेस की कंपनी क्रिएट करनी है या फिर स्मार्ट ट्रेडर्स की करनी है, आपसे सिर्फ इतना ही बोला गया है कि आपको इस इनवॉइस के आधार पर टैली में कंपनी क्रिएट करनी है। तो आपको ये नहीं पता भी आप स्मार्ट एंटरप्राइजेस करो या स्मार्ट ट्रेडर्स कर रहे हो। अब आपको जवाब मिलता है आप भी स्मार्ट एंटरप्राइजेस की कंपनी में आप जॉब की इंटरव्यू दे रहे हो। तो अब इसके आधार पे, स्मार्ट एंटरप्राइजेस के आधार पे आपको टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी कैसे क्रिएट करनी है। तो हम चलते हैं टैली सॉफ्टवेयर पर और उसके बाद में हम वापस जाएंगे कंपनी पे और करेंगे क्रिएट कंपनी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर जो सबसे पहले जो डाटा पाथ का जो लोकेशन आ रहा है ये आपको ध्यान में रखना है भी ये आपका जो लोकेशन है ये सी ड्राइव में नहीं होना चाहिए। आप सी के अलावा डी ड्राइव में, ए ड्राइव में, एफ ड्राइव में कहीं भी, भी रख सकते हो, लेकिन आपको सी ड्राइव में नहीं रखना है। पहली बात तो आपको ये ध्यान रखनी है, क्योंकि जो इंटरव्यू लेने वाला ये छोटी छोटी बातों को ही पकड़ता है भी आपको ही इसके बारे में कितना कॉमन सेंस है। भी ओनली मतलब टैली का नॉलेज होना जरूरी नहीं है, आपको इसके अलावा आपको बेसिक नॉलेज कितना है कंप्यूटर के बारे में। तो आपको एक बात तो ये ध्यान रखनी भी आपका डाटा सी ड्राइव में न जा रहा हो। हालांकि अभी जो बाई डिफॉल्ट ये पास सेट होता है वैसे ये सी ड्राइव में होता है, आप यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हो। सेकंड कंपनी का नेम, तो आपको कंपनी का नेम प्रॉपरली पूरा देखना है उस बिल के आधार पर, जैसे कि स्मार्ट एंटरप्राइजेज है, आपको पूरा यहाँ पर नाम लिखना है और उसके बाद में मेलिंग नेम आपको सेम रखना है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद में एड्रेस आपको सही तरीके से यहाँ पर रखना है। अब यहाँ पर जैसा कि इसमें लिखा हुआ है near main bus stand Raisinghnagar, तो हम यहाँ पर आपको किस ये एड्रेस किस तरीके से लिखना है ये ध्यान रखना आपको, नियर मेन बस स्टैंड। अब यहाँ पर आप देख रहे हो स्टैंड के बाद में यहाँ पर कोमा लगा हुआ है, जैसे ही कोमा स्टार्ट हो गया आप इंटर प्रेस करके नीचे आ जाओगे। अब जो रायसिंहनगर लिखना है अब आपको यहाँ पर लिखना है रायसिंहनगर। ओके, अब यहाँ तक तो हो गया सब कुछ, ये सही तरीके से हो गया। अब उसके बाद में अब यहाँ पे देखो इसके अंदर पिन कोड भी लिखा हुआ है, तो आपको पोस्टल कोड अगर आप चाहो तो इसके आगे भी लिख सकते हो, रायसिंहनगर के आगे भी तैतीस पचास इक्यावन। अब आपको राजस्थान यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि राजस्थान स्टेट के लिए टैली सॉफ्टवेयर में अलग से ऑप्शन होता है।
और उसके बाद में अगर आप ये जो इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है we deals in all type new laptop, desktop and computer की ऑल एसेसरीज के बारे में सब कुछ इसमें डीलिंग करते हैं, यानी कि इसने अपना बिजनेस का जो डायग्राम है तो वो इस इनवॉइस पे सेट किया हुआ है। तो आप ये चाहो तो यहाँ पर भी ये चीज़ लिख सकते हो, जैसे कि आपने लिख दिया we deal in all type new laptop and desktop and other accessories वगैरह, जो भी आपने उसके इनवॉइस पे लिखा हुआ वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। क्योंकि अब ये इसलिए लिखेंगे क्योंकि जब हम कस्टमर को इनवॉइस देते हैं, प्रिंट देते हैं सेल इनवॉइस का, तो ये सारा जो फॉर्मेट होता है वो इस इनवॉइस पे प्रिंट होके आता है। और उसके बाद में स्टेट, अब स्टेट आपको सिलेक्ट करना है राजस्थान। अब उसके बाद में आपको जो पिन कोड आप चाहो तो यहाँ पर भी लिख सकते हैं हम तैंतीस पचास इक्यावन। उसके बाद में टेलीफोन नंबर, आपका मोबाइल नंबर वगैरह जो यहाँ पर इनवॉइस में दिया था, हालांकि इसमें नहीं दिया था, वैसे हर सेल बिल के ऊपर आपका चाहे वो बेसिक फोन हो या फिर आपका मोबाइल का नंबर हो, वो अक्सर दिया होता है, तो वो भी आपको यहाँ पर जरूर लिखना है। तो यहाँ पे एक बार मैं डमी के रूप में डाल रहा हूँ, फैक्स होता नहीं है, आपको ईमेल एड्रेस जरूर डालना होगा, तो ईमेल एड्रेस भी आप कुछ भी डाल सकते हो जो उसके इनवॉइस के ऊपर प्रिंट होगा, या अगर उसके इनवॉइस पे प्रिंट नहीं है तो आप इंटरव्यूअर से एक बार ये बात कंफर्म जरूर कर लें भी आप ईमेल आईडी भी यूज करते हो क्या। तो एक बार मैं यहाँ पे डमी लिख रहा हूँ, तो आपको इस तरीके से, क्योंकि ये इस तरीके से लिखेंगे तो सारी इंफॉर्मेशन सेल इनवॉइस पे प्रिंट होके आती है। उसके बाद में उस कंपनी की अगर कोई वेबसाइट क्रिएट है, बनी हुई है, तो आप इसके वेबसाइट का एड्रेस भी जरूर डालोगे। अब उसके बाद में मेन बात आती है यहाँ पर। अब ये तो अगर आपने कोई गलत डाल दिया या एक आपको अभी तक प्रेजेंट टाइम में नहीं पता है, मोबाइल नंबर नहीं आपको मिल रहा, तो आप छोड़ सकते हो, बाद में हम फिलअप कर देंगे। ईमेल एड्रेस आपको अभी नहीं पता तो वो भी हम डाल देंगे। लेकिन आपको सबसे मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे ध्यान रखना है, क्योंकि इंटरव्यू का मेन फोकस रहता है इस ऑप्शन पर आके भी, यहाँ पर आके कितनी बड़ी आप गलती करते हो। अब रही बात इनवॉइस के आधार पे। अब इनवॉइस है आपका किस तारीख का है, जी आपका ये परचेज इनवॉइस है, जी आपका ये सेल इनवॉइस है, तो डेट तो दोनों के लिए सेम ही है, 2 फरवरी 2021, यानी कि 2/2/2021 की डेट इस इनवॉइस पे लगी हुई है। तो अब इसका मतलब फाइनेंशियल ईयर ये कौन सा हो गया, 2020-21 का। तो अब ये फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट कब हुआ है, 1 अप्रैल 2020 से। तो ये आपको ध्यान में रखना, क्योंकि अब जो नए स्टूडेंट होते हैं, नए ऑपरेटर होते हैं, वो यहाँ पर जल्दबाजी में क्या करेंगे, 1/4/2021 को छोड़ देंगे। जो ये सोचेंगे भी यहाँ पे 2021 का जो फाइनल ईयर लिखा हुआ 2021 लिखा हुआ है। तो ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखनी है भी यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर वो प्रॉपरली आपको सही तरीके से लिखना है। अब आपको 1 अप्रैल 2000 यहाँ पर करना है 20।
क्योंकि अभी 31 मार्च 2021 को तो इस ईयर का एंड होएगा, 31 मार्च को क्लोजिंग होएगी। अब जो क्लोजिंग होएगी, अब इसका आपको स्टार्टिंग ईयर देखना है तो स्टार्टिंग आपका 2020 में हुआ है और जो न्यू फाइनेंशियल ईयर होता है वो हमेशा 1 अप्रैल से ही स्टार्ट होता है और 31 मार्च को एंड हो जाता है। अब ये फरवरी मंथ है, यानी कि मार्च से पहले का मंथ है, तो ये 31, अगर 31/3/2021 की भी अगर यहाँ पर डेट होती तो भी ये फाइनेंशियल ईयर 2020-21 का ही रहना है। तो आपको यहाँ पे जो फाइनेंशियल ईयर की जो डेट यहाँ पर डालनी है उस कंडीशन पे भी आपको 1 अप्रैल 2020 ही रखनी है। उसके बाद में बारी आती है यहाँ पे बुक्स बिगनिंग फ्रॉम के। तो अब आपको यहाँ पर ये एक बात और कंफर्म करनी है भी आप अगर यहाँ पे 1 अप्रैल 2020 है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको इंटरव्यूअर ये बात बोल दे भी हमारा जो बिजनेस है वो इसी तारीख से स्टार्ट हुआ है, यानी कि उन्होंने 2 फरवरी से ही बिजनेस स्टार्ट किया है, तो उस कंडीशन में आपको इतना ही उसने बोला है भी 2 फरवरी को ही स्टार्ट किया है, तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर ये एक बात ध्यान में रखनी है भी आपको जो बुक्स बिगनिंग की जो डेट है वो यहाँ पर आपको 2 फरवरी 2021 आपको देनी पड़ेगी, अगर आपने इंटरव्यूअर ने ये बात बोली है तो, क्योंकि वो भी इसी बात को चेक कर रहे हैं कि आपको बुक्स बिगनिंग फ्रॉम के बारे में कितना नॉलेज है। और उसके बाद में रही बात सिक्योरिटी की, आप इस कंपनी पे आप प्रॉपरली सही तरीके से सिक्योरिटी भी यूज कर सकते हो। अगर आपको बोल दिया जाए भी हम हमारी इस कंपनी पे हाई सिक्योरिटी का पासवर्ड लगाना है, तो उस कंडीशन पे आपको इस टैली वैलिड पासवर्ड को यूज करना होगा। तो ऐसी कंडीशन में आप इसको यस करेंगे और उसके बाद में आपको टैली वैलिड पासवर्ड यूज करना होगा। जैसे एक बार मैं 1 2 3 यहाँ पर दे रहा हूँ और उसके बाद में कंफर्म 1 2 3 पे। अब उसके बाद में control user access to company data, अगर कंपनी का डाटा आप एक्सेस करना चाहते हो, एडमिनिस्ट्रेटिव पासवर्ड अगर आप देना यहाँ पर चाहते हो तो यहाँ पर भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। अब ये भी एक तरीके का पासवर्ड होता है, तो ऐसी कंडीशन में आपको यूजर नेम अपना यहाँ पर देना होगा और पासवर्ड, और एक फिर एक बार आपसे रिपीट पासवर्ड भी मांगेगा। अब इसमें क्या हो गया, आपकी कंपनी पे अब एक डबल पासवर्ड प्रोटेक्ट हो रहा है। अब जैसे यूजर वन मैं एक बार यहाँ पर दे देता हूँ स्मार्ट, और पासवर्ड भी एक बार इसका ए वन टू थ्री फोर और वन टू थ्री फोर। तो इस तरीके से ये आपको ये वार्निंग भी मिलेगी। इस वार्निंग का मतलब ये होगा कि आपने जो यहाँ पर पासवर्ड अभी लगाया है उस पासवर्ड को आप सेव करके रखो, कहीं नोट करके रखो, कल को आप इन फ्यूचर इस पासवर्ड को अगर आप भूल जाते हो तो हो सकता है आपका सारा डाटा लॉस हो सकता है आपको। ये एक टैली सॉफ्टवेयर की कंपनी की सॉफ्टवेयर की तरफ से एक वार्निंग आपको मिल रही है, इसको हम इग्नोर कर देंगे। उसके बाद इनेबल टैली फीचर्स ऑडिट का डाटा, आप इसको यस करेंगे। अब इसका यस करने का क्या बेनिफिट मिलेगा, ये एक टैक्सेशन का मैटर है, इसके बारे में आपको मैं एक स्पेशल वीडियो इसका बनाऊंगा। और उसके बाद में ये दोस्तों सारा इंफॉर्मेशन आ जाएगी यहाँ पे।
करेंसी बेस इंफॉर्मेशन की। दोस्तों इसके ऊपर इन सभी आठ टॉपिक के ऊपर मैंने एक एक पॉइंट को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपने इस Base Currency Information का वीडियो नहीं देखा तो उस वीडियो को आप जरूर देखना। इस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और ऊपर आप देख रहे हो आई बटन पर भी इसका लिंक आ गया, यहाँ से भी आप इस पर जा सकते हो। तो आप इसको अच्छी तरीके से समझ सकते हो भी इन सभी आठ फीचर्स का प्रॉपरली सही तरीके से मतलब क्या होता है। सभी को मैंने अच्छी तरीके से प्रैक्टिकल तरीके से एग्जाम्पल के साथ इसको एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इसको भी आप समझ सकते हो इजीली तरीके से। और इसको हम कंपनी को हम करेंगे एक्सेप्ट। तो दोस्तों इस तरीके से अब देख रहे हो यहाँ पे टैली वैलेट का पासवर्ड आपसे मांग रहा है यहाँ पे, जो हमने फर्स्ट टाइम लगाया था वन टू थ्री का। और उसके बाद में ये आपको सेकंड टाइम भी यहाँ पर इसका यूजर नेम और पासवर्ड फिर भी लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो टैली कंपनी में, टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करने से रिलेटेड। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो भी जरूर कर लेना, ताकि हम आगे भी आपके लिए इसी टाइप की जो भी वीडियो लाएंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।